एक ऐसा इंसान जो कि खुद की बिजली बनाता है एक ऐसा देश जहां लोग मिट्टी की रोटियां खाते हैं क्रिकेट में बॉल की स्पीड को कैसे मापा जाता है और क्या आपने हवा को अपनी आंखों से देखा हैं और क्या आपने कभी मोधी जी की चाई की दुकान दिखी इनके शरील में 0.25 A तक करेंट दौरता है जो किसी इनसान को मौत के नीन सुलाने के लिए काफी है एक्सपर्ट्स ने मोहन पर बहुत सारे टेस्ट किये हैं जिसमें उन्होंने ड्रिल मशीन बल्ब और भी कई चीजों को अपने शरील में दौनने वाले करेंट से चला दिय में डाल देनी वाली बात तो यह है कि आखिया इंसान जिन्दा कैसे है इतने करण से तो एक इंसान की मौत बहुत आसानी से हो सकती है एक ऐसा देश है जहांके लोग इतने गरीब हैं कि उनके पास अनाज खरीदने की भी पैसे नहीं है असल में ये करिबियन देश है यहां के लोग पहाड़ी मिट्टी में वनस्पिती तेली मिलाकर उसका लेब बनाते हैं फिर उसे धूप में सुका के खाते हैं पीजा खाते वक्त में है की पहली बाल पीजा किसने ऊडर किया था असल में 1889 में इटली डानी मारगरिट टक जिवाई नौर तनारिका में मौजूद है ये सब एक भूकम के वज़े से हुआ था जो कि आपको एक मिलियन डॉलर का प्राइस देगा अगर आप उन्हें ये प्रूफ कर दिये कि पैरनॉर्मल एक्टिविटीज सच में होती है जैसे कि घोष्ट, स्पिडेट ये सच में होती है अगर आप ये प्रूफ कर दिये तो वन मिलियन डॉलर आपके क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान सेना ने एक बंदल को पंजाब प्रांत में बॉर्डर पार करते हुए पकड़ लिया उसे वाइड इफ ओफिशिल्स ने बहावलपुल में पकड़ा था और इस बंदल को बहावलपुल की चिडिया घर में बन करके रख दिया है सुनने में अटपटा लगता है पर दोस्तों ये सच है क्या आप जानते हैं कि इटला को एक समय नोबल शांति पुरसकार के लिए नॉमिनीट किया गया था क्योंकि इटला ने सारी मेडिया को सरकार के कंट्रोल में लिये लिया था जिसकी वज़े से जर्मनी के अंदर के अक्टिविटीज का बहारी देशों को पता ही नहीं चला था एक अनाहिता नम की एक बच्ची है और इसके मुस्कान को दुनिया के सबसे खुबसूरत मुस्कान घोशित किया गया है और इसकी उमर सिर्च 4 साल की है आपने बहुत सारे लैंग्विज इसको सुनाई होगा जो कि सुनने में कुछ अलग लगते होंगे लेकिन आईरिस लैंग्विज के बाले में इंट्रस्टिंग बत तो यह है कि इस लैंग्विज में Yes or No के लिए words है यह नहीं अगर आपको Yes or No बोलना भी है तो आपको actions का यूज करना होगा या फिर कोई option नहीं है नमर 20 यह गटना बहुत है इंट्रस्टिंग है तर्की में साल 2005 में एक भेड ने एक चोटी से चलांग लगा दी पर इसके बाद जो हुआ वह बहुत अजीब था क्योंकि जब पहले बेड ने चलांग मारी तो इसके पीछे पीछे 1500 बेड ने भी इसे ही फॉलो किया आपने ओलम्पिक प्लेज को तो देखाए होगा कि यह मेडल जीतने के बाद ऐसे मेडल को बाइट करते हैं असल में ऐसा यह इसलिए करते हैं ताकि वो पता कर सकें कि वो असली गोल्ड है या नहीं आक अब आपने दुनिया के सबसे पड़े लिके पक्षी के बादे में सुनाएं सुनने में हजीब है लेकिन ऐसा सच मुछ में है यह तोते का नाम पक है और आप मानों की नहीं कि इसे 1700 वर्ड बोलने को आते हैं और यह 1995 से ही Guinness Book of World Record में जगा बनाया है इसके स्पीड कैसे पता लग जाती है जबकि बॉलर हवा में गें फिकता है और चारें तरफ मैदानी मैदान होता है पहला तो क्या कभी आपने स्पीड गन का नाम सुना है अगर नहीं सुना तो आपको बता दो कि ये स्पीड गन का ही देन है जो अपनी रफ्तार की मदद से बॉल को ट्रैक करती है और हमें उसकी एग्जाक स्पीड बताती है इसमें तो कोई शक नहीं कि हम हवा को भी देख सकते हैं क्योंकि सब का जवा आप ना ही होगा पर हमें नहीं बूलना चाहिए कि जहां पर हमारी सोच थम जाते है वहां से साइंस का करीश्मा शुरू होता है जी हां साइंस के पास ऐसा तरीका मोजूद है जिससे हम हवा को देख सकते हैं और वो मेथड है शिले रेन एफेक्ट दरसलिस मेथड में फ्लो की मदब से हम किसी भी चीज को देख सकते हैं दोस्तों आपने एकसर बड़े-बड़े होटलों में बड़े-बड़े किचन के बारे में तो सुनाई होगा जो बताते हैं कि उनके यहां रोजाना कितना खाना बनता है लेकिन क्या आपको पते है कि दुनिया की सबसे बड़ी kitchen का record किसके पास है। अगर नहीं तो जान लीजिए कि अमरेच सर के golden temple को दुनिया की सबसे बड़ी kitchen का किताब दिया गया है। यहां रोजाना एक लाग से ज़ादा लोगों का खाना बनता है। जो कि लोगों को लंगा के तौर पर फ्री मिलता है। अब इस इमेज को आप अपनी स्क्रीन में देख रहे हो। वह एक ancient pocket shopping list है। पुराने समय में लोग इस तरह की pocket shopping list का यूज किया करते थे। जबकि आज technology कितनी बदल गई है। 12. हर्याना के गाउं में एक ऐसा गदा है जिसकी कीमत किसी लक्जोई काल से कम नहीं है। टीपो नाम का ये गदा मिडिल इंडिया में इतना मशूर है कि बात अगर इसकी कीमत की करें हैं तो ये पूरी 10 लाग का है। अपनी uniqueness के चलते इसे इंडिया और एशिया में गदों का सुल्तान भी कहा जाता है। 11. आपने बचपन से लेकर अब तक ना जनी कितने के बार रोमन काउंटिंग देखी होगी और उसका use भी क्या होगा। लेकिन क्या आप जानते कि रोमन काउंटिंग में ऐसा फिगर भी है जिसे डिफाइन ही नहीं किया गया। इंटरनेट पर सर्च करने पर पता चलता है कि रोमन काउंटिंग में जीरो अकिला एक ऐसा नंबर है जिसको शोर करने के लिए कुछ भी नहीं वना है। इसलिए आप चाहा कर भी रोमन में जीरो को नहीं लिख सकते। दोस्तों इंग्लिश को युनिवर्सल लेंग्वेज कहा जाता है। से ज्यादा लोग सुबह उठने के आधे कंटे के अंदर ही तंबाको को खाना शुरू कर देते हैं। ब्राजिल में चोटा सा शहर है जिसका नाम नाम का मतलब होता है डोंट टच। इस नाम के चलते ही शायाद यहां की आबादी सिर्फ 15,000 लोगों की है। इस फैक्ट पर शायर ही आपने कभी गौल किया हो। आप शायर नहीं जानते कि आपके थम का साइज आपके नोस के साइज के बिल्कुल इकॉल एनी सेम है। वेट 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 आप एक बड़ ट्राइ करके रीखें और अगर सेम है तो कमेंट में जरूर बताइए। क्या आप जानते हैं कि दुनिया के ग्रेट ट्राइटर सर विलेम शेक्सपेर की मौत उनके 52 जन दिन पर हुई थे। उनका जन तेवीज एपरेल 1564 को हुआ था और डेट 23 एपरेल 1616 को। 5. एक एक्सपेरिमेंट में ये बात बिल्कुल क्ले हुई है कि ट्वालेट सीट पर जितने बैक्टीरिया होते हैं कि उससे लगबग 200 गुना ज्यादा बैक्टीरिया एक आम इंसान के एक कंप्यूटर कीबोर्ड पर होते हैं 4. Apple आज दुने के बड़े बड़े ब्रैंज में गिना जाता है लेकिन क्या आप जैनते हैं कि Apple का सबसे पहला कंप्यूटर कैसा था ये इमेज़ साल 1976 की है जब Apple ने अपना सबसे पहला कंप्यूटर बनाया था और ये इमेज़ साल 2020 की है ये है एपल का सबसे लेटर्स और एक्स्पेंसिव कम्पिटर है ना ये अमेजिंग डिफरेंस नबर तो ये लेली फ्लावर के बाए में तो आप सभी ने सुनाई होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि सबसे बड़ा लेली फ्लावर कौन सा है जाइंट वाटर लेली नामकर ये लेली सबसे बड़ा लेली फ्लावर है इसके पते तकरीबन 6-9 फीट तक होते हैं यतना ही नहीं है ये पते 100 पॉंड से भी ज्यादा का वजन आसानी से उठा सकते हैं अगर आपको भी नहीं पता कि गूगल पर एक दिन में कितने सर्च होते हैं तो जान लिजे कि गूगल पर लोजाना 6 अरब 58,60,13,574 सर्च होते हैं जिनमें 15% सर्च ऐसे होते हैं जिनको गूगल भी पहली बार देखता है दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारे PM नरेंद्र मोधी जी किसी जमाने में चाय बेशते थे लेकिन क्या आपने कभी वो दुकान देखी है जहां मोधी जी चाय बेशते थे अगर नहीं तो ये देख लीजिए ये है स्टॉल नमबर टी थर्टी ये वही स्टॉल है जहां मोधी जी कभी चाय बेशते थे इसी ठेले से इन्होंने PM की कुलसी तक का सफर किया है उनके इस इंस्पारिंग स्टोरी से पता चलता है कि अगर मेहनत सच्ची हो तो सब कुछ मुम्किन है वीडियो अच्छे लगी थी इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब करके उस बगल वाले बेल आइकन को भी ओन कर लेना